और जिसके माता-पिता नहीं है और जिनके माता-पिता कौन के लिए शहीद हो गए उनको रखा जाता है और उनको फ्री में एजूकेशन दी जाती है तो ये ट्रस्ट चलाने वाले बीबी संदीप कौर जी एडोकेट सबर्जी सिंग विरका जी जो की यूमन राइट के एडो साम सिंग खंडा जो की जत्यदार है पंच प्यारे और उनके साथ में ऐसा सुखिंदर जी सुखिंदर सिंग जी जो की सीओ है रेडियो वाइस आफ खाल्सा कनडा से यह सभी लोग इसका विमोचन करेंगे हम उनसे अनुरोद करते हैं कि वो सामने आकर स्रीडी का विमोचन करें बीवी संदित काउर एडोकेट सबर्जीत सिंग वेरका युमन राइट सतनाम सिंग खंडा जत्यदार पंच प्यारे और एस सुखिंदर सिंग सीओ रेडियो वाइस आफ खाल्सा खाल्साल प्रूमन राइब रिष्टाँ खाल्साइब प्रूमन राइब बाइब रखाल्सा अनुर्ण सिंगलन करेंज। इस सीडी का विमोचन हो चुका है इस सीडी के बारे में संक्षिप में दो मिनिट में अपनी बात बीवी संदीप कौर जी आपके सामने बोले इसो निहाल बोले इसो निहाल बीवी संदीप कौर जी से अनुरोद करते हैं कि वहाँ संक्षित में दो मिनिट में अपनी बात रखे इस सीडी के बारे में अपने दब्बे होए मुडले हक का लई शिंगर्श कर रे वीरो ते प्यानों वाहे गुर्जी का खालसा वाहे गुर्जी की फते हैं यह जो सीडी आज हमने अर्लीज की है जो हिंदी में है गुरु गरंद सहब जी के बारे में है जे अर्फों समेत हिंदी में इसको वाइस है इसमें आप सभी इस सीडी को बाहर जो स्टाल लगे हैं उदर से जे मिलती है आप उदर लेकर आपने घर में जाकर इसको जुरूर सुनें गुरुगरन सहीब की बचार तारा से जुड़ें अभी मय अपना बाशन तो पंजाबी में ही दूँगी आप पंजाब में आए हैं तो आप भी थोड़ी बहुत पंजाबी सीक्कार इदर से जाए आपका आना-जाना लगा रहेँगा जब आफ लोड़ तो इसलिए मैं आपसे पंजाबी में ही बात करूंगी मैं धीरे-दीरे बोलने की कोशिश करूगी कि आपको थोड़ा बहुत पंजाबी का समझ लगे पामे की मनुखी हकांदी गाल वीमी सदी वेच होनी शुरू होई पर मनुखी हकांदी लड़ाई कई सदियां पहला तो ही चल रही है सदे महान रहबर गुरुनानक सेहब ने पंदर्मी सदी वेच मनुखी हकांदे लई आवाज भलंद कीती जदों असी अज एस मंचते मनुखी हकां बारे गाल कार रहे हां ता सानु सबनु पता है कि एक जमात जो सदे सारे आदे मनुखी हकां तूं सदियां तो दबाउदी आ रही है ओ है ब्रह्मनवाद ब्रह्मनवाद दी गल कर लग गयां सानु एह समझना पवेगा के उसने सिर्फ जात बादियां बंडियां पाके एत्थों दे मूल्वासी लोकानु सूतर कहके ओना दे नाल ही तक केशाई नहीं कीती एह बचारतारा मुसल्माना नूवी मलेश कहके नफर्द कर दी है ते सिखानु राकश कहन वाले वी एससे ही ब्रह्मनवाद दी बचारतारा दे पैरोकार हन हलांकि अत्यास गवाह है के मुगला दे राज समें गुर्नानक सहिब जी दी साथ जी सिख कौम इहना लोकान दा तरम बचाउंदी आई है इहना दे तरम अस्थान अस्थान बचाउंदी रही है ते गजनी दे बजारांच टके टके ते वे चनली ले आनदी जा रही इहना देखका रांदी इजतवी बचाउंदी रही है जदों गल एस सच्चाईवल आउंदी है ता इह मैं एक कहना चामांगी कि जेड़ा सक्ष अपनी जनम देन वाली और तदा अपमान कर सकता है उस्तों किसे होर दे सनमान दियास के में रखी जा सकती है उच नीजदे सदांत लिखन वाला कोई ब्राह्मन एह दावा बेशक कर लवे कि ओस्ती कोई पैन नहीं है जा ओस्ती कोई पत्नी नहीं है पर एह दावा कोई नहीं कर सकता कि मैंनू किसे और तने जनम नहीं दिता ओह ब्राह्मन भी किसे और तदी कुखों ही जम्मे ने जेड़े ए लेख गए हन टोल गवार शूतर पशू नारी जे सब तारन के अधकारी ओहना दे लिखंदा पाव एसी के टोल गवार सुद्धर पशू अते आउर्त एह सारे कुट्टे जान नाल ही ठीक रहें देने ते एह सोचन वाली गल है कि जेड़े लोग अपने जनम दियान वाली माम रोद्वी एन्नी नफरत राख दे हन ओहना तो बाकी मनुखी मनुख के में आस रख सकते हन की ओहना नाल ओचंगा विवहार करनगे ते मैं एह दास्दियां साथे गुरू सहबाना ने मनुखा दे हुंदे हर एक जुर्म हर एक तक के शाहिदे वरोद आवाज बलंद कीती है औरता नाल वितकरा कर वाले अनू गुरु नानक साहिब ने आख्या है सोक्यों मंदा आखिये जित जम्मे राजान जेस औरत ने राजे महराज अनु जनम दित्ता उसनु बुरा क्यों कहिंदे हो गुरू सहब दा इह फर्मान गुरु गरान सहब दे पन्ना नंबर 473 दर्ज है एसे तरह जात पाद दे अदार ते ऊच नीच दे फत्वे दियन वाले अनु गुरू सहब ने ललकार की आख्या है साजाद सापात है जेह कर्म कमाए जनम दे अदारते कोई उच्चा जा नीमा नहीं हो सकता बंदे दे कर्म दास देने की उच्चा सुच्चा है जाओ नीच है गुरू सहब दा इह बचन गुरू गरान सहब दे पन्ना तेर सोती ते दर्ज है गुरू सहब ने सानु सिर्फ एह अनमोल वचारता रहा ही नहीं दिती बालके सिखानू आपने ते खोर मनुखता दे मनुखी हकां दी राखी दे लई हथा में शम्चीर भी दिती है एस सम्चीर दी नोक नाड लहोदी श्याई बनके सिख कौम ने एक मान मत्ते अत्यास दी सिर्जणावी कीती है जेस बारे मैं नुवास है कि एथे मजूद सारे वीर पैन चंगी तरह जान दे होनगे बाम से एवते मंचतों ब्रहमन वादी जुलम सित्म वरुद लार्न वाले सारे वरकर साधे प्राहन साधियां पैना हन सिख कौम ने सिर्फ ब् के ब्रहमन वाद दे नाल नाल दुनिया दे मन्ने ब्रमने मुगल सामराज दे अंग्रेज सामराज वरुद वी लड़ाई लड़ी है एस मंचतों मैं बाम सेफ दे वरकरानू एस सद्दा देना चौंदी हां के मनुखता दी राखी लई साधे गुरू सहबान ने सानु यह साच जानेओं गुरु गुरंद सहब दी शर्ण आके एक अनसान वेच सवा सवा लख नाल लारंदी हिम्मद पैदा हुंदी है एन्या को बेंतियां दे नाल ही प्रबंद का दाता अन्वाद कर दी होई खिमा दी जाच कहां वाहे गुर्जी का खालसा वाहे गुर्जी क भी फते धन्यवाद देवी संदिब कौर जी इस पंजाबी भाषा का जो शौड में अनुवाद है वह डॉक्टर बलकार चंजी आपके सामने करेंगे ताकि हमारी बहन ने जो आपके सामने बात रखी है बहुत एहम है वो आपको समझनी चाहिए डॉक्टर बलकार चंजी अभी अभी जो शिर्गुरु गांज साथ का हिंदी में अनुवाद बीबी संदीब कौर जी ने किया है उसका बमोचन किया है सीडी का उसके बाद उन्होंने पंजाबी में वचार आपके समक्ष रखे हैं वचार वो सभी जो हम गुरुओं को मानते हैं जो हम मूवमेंट महापुर्शों की लेकर के चलते हैं बिलकुल वो सभी मिलते जुलते हैं सबसे पहले उन्होंने ब्रह्मनबाद को टार्गिट किया है कि कैसे पुरा सिक्षिज्म जो है वो ब्रह्मनबाद के खलाप लड़ाई लड़ी है दूसरा जो औरत का अपमान हुआ है जो जन्म देती है जो इस धर्म शाहिस्तर ने उसका जो परमान किया है उसके बारे में जो श्रीगुरु गरांस साहब जा गुरुनानक साहब ने जो बताया है सो को मंदा आखिये जिस जम्म राजान बड़े बड़े राजा लोग जिसकी पेट से पैदा हुए हैं उसको कैसे तुलसी दास ने कहा डोल गंबार पशू और नारी सभी तारन के अदखारी नारी को भी तारन के अदखारी बनाया गया उसके बाद उन्होंने कहा कि जो हमारे गुरुओं की जो मूमेंट चली वो पूरे जुल्म के खलाफ थी जिन लोगों ने भी जुल्म किया है उसके खलाफ लड़ाई लड़ी गई जाद पात और उच नीच के खलाफ जो बावसिफ पुरे भारत बश्च में लड़ाई लड़ रही है हम उसके साथ मिल जूर कर एक मत होकर संजा प्लेट फर्म संजा करके जे लड़ाई मिल जूर करके लड़ेंगे ता जो हम मारा जो गुरुओं का जो अपदेश है जो उनका अपदेश है वो हम पूरा कर सकें बहुत बहुत धन्यवत धिनवाद डाक्टर बलकार चंजी केल पाशी डिप्टी जनरल मैनेजर वेंजी से एहमद अबाद से और पी एज सोलंकी साहब राश्ट्रिय कारिकर अध्यक्ष आरियम बेकेस मध्यप्रिदेश से अनुरोध है कि वहाँ मंच पर आकर अपना स्थान गरन करें अगले वक्ता के रुप्पे इस विशे पर आपके सामने अपनी बात रखने के लिए हम आमंत्रित करना चाहते है मान्य भी चनेया सहब जो की तलंगणा से है वहाँ डाइस पर आकर अपनी बात रखे मान्य भी चनेया तलंगणा से जही मुल्निवासी साधियो देश में हर खोने खोने से आया हुए मेरे मुल्निवासी भाया और भायनों को 34 नेशनल बामसेब नेशनल कन्वेंशन के संदर्म में आप सब लोगों को तलंगणा के तरफ से हार्दिक स्वागत है साधियो आज का जो सब्जेक्ट है ट्रेड यूनियन को विस्तार करना उस विस्तार करने में क्या-क्या समस्या आ रहा है इसके उपर ये सब्जेक्ट हमको दिया गया है साधियो धेश में हमारे लोगों के लिए आलरड़ी जो भी इस्टाब्लिश यूनियन्स जो भी है वो सारे के सारे भ्रह्मन फोर्सेस के कंट्रोल में है हमारे किसी भी इसमें से बिलांग करता हूं मैं सीनियर अस्टेंट टो एलक्सिटी डिपार्टमेंट का उदर आंध्रपजे स्टेट एलक्सिटी बोर्ड बोलके था मेरा डिपार्टमेंट चंद्रवाब नायडू मुक्यमंत्री रहे जबू ये स्टेट एलक्सिटी बोर्ड को प्रावेटाइजेशन के माध्यम से इसको तीन तुकड़ा कर दिया एलक्सिटी बोर्ड को जब एलक्सिटी बोर्ड में समयक्या अंध्रपजेश में एलक्सिटी बोर्ड डिपार्टमेंट था ये स्टी बीजने का काम दिया तीन तुकड़ा बना दिया करंट जनरेट करने के लिए जो विंग रहताया उसको जनको बना जो करन्ट को खरीदने का काम एपी ट्रांस को बोलके कर दिया जो करन्ट करीदने के बाद जो लोगों को बेजना है उसका काम डिसकम्स को बना दिया उसका पूरा का पूरा जो कांटाक्ट सिस्टम है वो ब्राह्मन बनिया रेड़ी और कम्मा विल्मा लोगों के आद में गर हुआ है अपि रिक्रूटमेंट बना तो आउटसौर्चिंग आटक्ट भीडाइशेंफ में रिक्रूटमेंट करने काम कंटिनु कर रहा है अब तो कि जेननों के बाद रहे प्रभाकर प्रभाकर रहा हो यह पीवी नर्शिम्मराव का रिलेटिव है उन दोनों CMD को IAS रखना है और तेलंगाना ट्रांसकोर तेलंगाना जनकों को CMD के हो हलाग हलाग IAS लोगों को इसको CMD बोलके रखना है मगर केशियार ने यह ब्राह्मनों के प्रभाकर को जैन्ट CMD बना दिया उदर फूरा वेलफेर सत्यनाश हो रहा है तेलंगाना में मैं कही के लिए बोल रहा हो ले तो यह समय के अंद्र परेश में इसको प्रवेटेजेशन खरे खरे जबू जो आल किलाब रहिना ता मगरं जो भी ट्रेड उन्ययन का था ट्रेड पियरा बीजपी गया था इससे रिजल्ट क्या हो रहा है साथि हो जो बावन बनिया लोगों का ड्रेडियोण से इसके किलाव इसके काउंटर हमारे मुल्निवासी लोगों का ड्रेडियोण देशबर में आना है इसलिए हम वामन मेशनम साहब ने इस ड्रेडियोण को लागू किया अब ये बामसेफ जो इसका रूट्स मजबूत बनाना के लिए अब यह पेड़ है तो फेड़ का रूट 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 सिस्टम जो हारें बीकेस है यह राष्टी यह मूलनिवासी बहुजन करमचारी संग है जो समय के अंध्रपदेश में और तिलंगाना अंध्रपदेश में इसको डिवल ऊसको 31 डिस्टिक बनाया ओ तरद्दिवक डिस्टिक में हम लगवने आरें बिए कीया आरैंब कहस और इस्टाबलिष करना है कस्टम जासका अविश्टरण करना है इसके उपर हम और करके अब बूरा और बिगेसं तिलंगाना में फूरा भेलाने का काम करने एंगे काम पे प्रेड यूंईन है इन लोगों में यह डएड यून्येंस जो है यह अमारे लोगों का काम नहीं करते हमारे सम्पलाइस का सिके काम सावाव गर दे उनका समय स्मथ्या पािदर्द 2 समस्या का समाधाण मां नहीं काम्याव हो रहा है साथियो इसलिए अरेंबी केस कड़ा करने का सोच हम लोगों ने डेवलप किया और साब के गाइडलाइन्स के इसको उधर डेवलप करने के काम अभी आने वाले दिनों में हम करने का प्रयास हम कर रहे सब और जो भी इस ट्रेड यूनियन में अभी गौर् का जो भी प्राब्लम है सोल्युशन करने के लि, हमारा मुहनेवास हम का बुनियन होना है बोलके हम एह हरेंबी के सबस्क्राने के लिए हम हम आगे बढ़त रहे हैं और जो भी दो तरह का प्राब्लम है उदर वरकर लोगों का प्राब्लम्स जादा है तो वरकर लोगों का प्राब्लम्स में जादा से जादा क्या प्राब्लम्स आता है प्रमोशन किदर ले प्रमोशन लेने का इंक्रिमेंट लेने का CRS लेने का और ट्रांसफर किसी एरिया में उनको करवाना है यह बोध मेन मेन प्राब्लम्स में चार प्राब्लम्स बोध इंपर्टेंट प्राब्लम्न है इस प्राब्लम्म में हमारे RMBKS अगर इसमें टेक ओवर कर सकते हैं तो उस ट्रेड यूनियन के कंपरिजन में RMBKS अबर्ण सब्सक्राइब करने का प्राबध अब्रेड लोगों के वह बातरा है क्योंकि नया ट्रेड यूनियन्न आने के लिए वह प्रेशराइज करें लोगों को एमारे जो ड्रेड वूने लोगों ने अमल करना पूले तो ऑन लोगों का प्रेशर जादा है उस इस समय में उन से मोट्यवेट करके ट्रेड यूणेन के र्चिवाट्मेंटाट सब् Olan करने का करने का साथ कम हम लोगोंगों करने का प्रयस कर के विवस्ता परिवर्थन करने का टार्गेट रखा वो विवस्ता परिवर्थन करने का जनांदोलन करने का कारिक्रमम में यह आरेंबी के इस बोद पावर्फुल आर्गनेजेशन होने वाला है इंडिया में इस पावर्फुल आर्गनेजेशन को इंडिया लेवल में हमारा फिलांद हान अंधरपदेश लेवल में इसका विस्तरन करने के लिए ऐसका जो भी प्राबल्बम्स क्रीट हो रहा है वह प्राब्लम्स हो। मां में को सालू करने के लिए तना ही रखता हूं भागी ऐस प्राथा में समय के अंधरा प्रदेश में उसका इंप्लिमेंटेशन करने का पूरी तरह से कोशिस करेंगे और हमको इधर बोलने का मोका दिया इसके लिए धन्यवाद और मैं मेरा बाद यही समप्त करता हूँ जै मुल्निवासी जै बारत धन्यवाद मानिय भी चनेय सहब जो की तलंगना से थे अगले वक्ता के रूप में हम लोग आमंत्रित करना चाहते हैं मानिय केल पाशी डिप्टी जनरल मैनेजर ओएंजी से अमधाबाद वाड आयस पर आकर अपनी बात रखे इस विशे के संदर्ब में मानिय केल पाशी डिप्टी जनरल मैनेजर ओएंजी से अमधाबाद धन्यवाद सर सबसे पहले मैं छमा मांगता हूँ मुझे आने में विलम हुआ जो हमारे कंट्रोल में नहीं था तो मैं सभी लोगों से सभी जनों से मैं छमा प्रार्थी हूँ कि मैं समय पर नहीं पहुचा और हम कई वक्ताओं की बात नहीं सुन पाए है आज जो हमारा सब्जेक्ट जो हमको दिया गया है जिसवे हमें चर्चा करनी है वो बहुत एहम है इसको कई वक्ताओं ने इसको पढ़ा हुआ है लेकिन मैं फिर से अपनी बात को रखता हूँ कि हमको जो है ट्रेडी उनियन के विश्वे में जो बाम से अपने जो एक आरेमबे के एस को एक संस्था दी है उसके बारे में चर्चा करनी है लेकिन इसके पहले मैं मेरे जब मैं आया उस समय एक फाच्मा बीबी जी वो थी ना लेडी कहना था संदी फाच्मा जी बीबी जी सूत्र पढ़ नहीं थी मेरी जुम्यदारी बनती है कि मैं उसके बारे में थोड़ा दो मिनट चर्चा कर लो उन्होंने बोला था ढोल गवार सूद्र पसुनारी यह हैं ताड़न की अधिकारी बिल्कुल सही कहा और हम लोग बाम सेप का कोई भी कार करता किसी भी विशे में उसको दिया गया हो लेकिन जहां सामाजी के बात आती है तो वो दो सब्द कहे बगएर नहीं रह सकता है तो मैं आपसे इजायत चाहूंगा कि मुझे दो मिनट इस बारे में बोलने दें ये बात बिल्कुल सही है ये बनाई गई चीजे हैं ब्रामनों द्वारा हमको गुलाम बनाने के लिए लेकिन मैं इसका इतिहास बताना चाहता हूं कि ये लोग नारियों को और सुद्रों को एक फाड़ पर एक जैसा ट्रीट क्यों करते हैं ये हमें समझना होगा तो सारी बात किलियर हो जाएगी जब आरियों ने हमारे देस में हमला किया था वो हमला वार थे वो यहां पर केवल हमला करने आये थे अपनी फैमली को लेके नहीं आये थे और जो हमारे पूरवजों के साथ जो हुआ और फिर इसके बाद हम लोग गुलाम बनाये गए तो उनके पास उनकी फेमली नहीं थी तो जिस तरह हमको गुलाम बनाया गया तो हमारे जो घर की जो मैलाएं थी उनको भी गुलाम बना लिया गया तो वो लोगे मैलाओं को दर्जा देते हैं इसी हिसाब से वो बात 5000 साल पहले वाली बात अभी तक वो चलती चलिया रही है तो मैं यह क्लियर करना चाहता हूं कि यह बात ऐसी है जो बिलकुल गलत है जो नहीं होना चाहिए वो चल लए है अब मैं अपने विसाय पर आता हूँ मुझे गुलाम, मज़़ूर, कर्मचारी तीन सब्द हैं जिनके बारे में चर्चा करनी है गुलाम तो हम लोग थे गुलाम से मज़़ूर बने गुलाम अंग्रेजों के सामने थे मज़़ूर बने अंग्रेजों के समय और बाद में भी मजदूर बने उसके बाद उसको आगे बढ़के कर्मचारी हो गए लेकिन हमारी जो दसा और दिसा में कोई अंतर नहीं आया इसकी सुरुआत हमारे महापुरसोन अलेडी उनके दिमांग में थी क्योंकि 85% लोग पहले से भी जो गुलाम थे वही मजदूर हैं और वही कर्मचारी हैं अभी उनकी मानसिक्ता बदली नहीं है मात्मा जोतिराव फूले सामने चालू की थी सबसे पहले 1848 में और उनकी यही सोच थी अगर किसी को उधार करना है तो इस वर्ग के लोगों को जो गुलाम थे और अंग्रेजों के आने के बाद उनको थोड़ा लिबार्टी मिली और इनके बारे में कुछ करना चाहिए तो वहां से चालू ही बावा साब आये इसके पहले भी बहुत से लोग किये लेकिन उनका केवल एक ही मकसद था कि हम लोगों का सोसान करना मद्रास यूनियन 1818 में आई 1918 में आई सबसे पहले जिसने काम किया वहां टेड यूनेंट टेक्स्टाइल का उन्होंने समाला फिर बावा साब इनने अपने मज़़ूर भाईयों के लिए 1926 में जितनी भी लोग इस तरह अन्रजिस्टर्ड थे उनके माध्यम से 1926 एक्ट बनाके सबको रजिस्टर्ड कराना पड़ा और ये अंग्रेज लोग उनके सामने मज़़ूर हो गए उनकी बात मानने के लिए तो उसके हिसाब से सारे जो टेड यूनियन जो थे असमवैदाने का संगठित वो उनको रजिस्टर्ड करना पड़ा और उनको ये कमिट करना पड़ा कि हम अपने मज़़ूरों के स्वास्त के लिए उनके बच्चों की पढ़ाई के लिए और भी बहुत सारी चीज़ां जो हम करेंगे इस कमिट्मेंट के साथ 1926 में एक्ट बनाया गया और बहुत सारे यूनियन उससे जुड़े लेकिन जब देखा कि ये सारे लोग संगठित हो रहे हैं वो तो हम सब बहुजन लोगी थे यहां के मूल निवासी थे आज की डेट में भी 90% अगर आकड़ा निकाला जाए तो यही निकलेगा कि 90% में ये मजदूर गुलाम और कर्मचारी को अगर इकटा कर दो तो 90% हो जाएंगे तो इन्होंने क्या किया कि इस स्टीज को इनके हाँ से सिलिप हो रही थी तो उसे बचाने के लिए बहुत सारे यूनियन खोल दिये और वो सारे यूनियन के में हेड यही लोग थे यही ब्रहमणवादी विचारधाराओं के लोग थे और इन्होंने फिर से हमारे लोगों को मलब मजबूर कर दिया अपने अंडर में काम करने के लिए और आज तक वो बेवस्था चली आ रही है हम लोग अपनी समस्याओं से जूज रहे हैं और जो हमारी समस्या हैं कोई भी समस्या आज की तारिक में है फिर से मैं बोलूँगा जब तक हम समाज को नो डाउट हमारा जो है बामसे करमचारियों का संगठन है करमचारियों के लिए नहीं है वो सब ठीक है लेकिन हमें समाज को समाज के लिए जरूर ऐसा कुछ करना है जो रिटर्ण में हमको अपने आप मिलेगा जैसे फार एकजामपिल आज देश की जो हालत है मुझे नेशनल प्रिविंसिटी प्रिविंस्टन फोर्स जो बनाया है बामसेब ने उसकी बहुत याद आती है अगर हम समाज को इन चीजों से इस माध्याम से एकजूट होकर अगर हम तुरन बचा सकें तो जन मानस आटोमेटिक जुड़ जाएगा चाहे वो संगठित हो चाहे असंगठित तो नफ के भाई लोग है इनका बहुत बड़ा रोल है हमारे संगठन को मजबूत करने के लिए चाहे वो हमारा कर्मचारी संगठन हो या कोई भी संगठन हो अगर किसी को चोट लगी है तो हमें immediate दवा देनी है अगर नहीं दे पाए तो हम पर प्रस नूटते हैं तो हम सबसे पहले सबसे पहले इसको भी मजबूत करें equally importance दें नहीं तो जो हमारी बात को इतना ज़्यदा वजूद इतनी जल्दी नहीं हो पाएगा तो नफ आज की डेट में हर देश में सब जगे रोद दो चार गटना ऐसी होती है और अगर हमारे आदमी उनको जाके फर्स्टेड टाइप मनलब उनकी बात सुने क्या हुआ क्या नहीं हुआ administration तो support नहीं करता है तो अगर ऐसा करेंगे तो हमें हर तरब से सफलता मिलेगी ऐसा मेरा मानना है कटू अनुभाव है और साथ फिर मुझे निरासा होके छोड़ना पड़ा और यही है कि हमारे लोगी हमारी बात जब नहीं समझते हैं जब हमको अपना नहीं समझते हैं तो हमें मजबूरन जो है ऐसे कदम उठाने पड़ते हैं लेकिन फिर से यह रास्टी मुलनिवासी बहुजन कर्मचारी संग का मैंने नाम सुना तो मैं बहुत खुस हुआ चोगि यह जो है 85% लोगों को कवर करता है तो नाफ और यह अगर हम इसको कंट्रोल करने तो आर्टोमेटिक बहस्ता परिवरतन हो जाएगा हमारे लोग यह 85% है और इनी की सुधार के लिए उनका एक मिनट के लिए हम यह सोच लें कि हम इनके लिए काम करें तो डेफिनेंटली जो है यह हमारे हो जाएंगे और हमारे अपने मेनी स्टीम में आ जाएंगे अभी देखिए डे बाई डे हम लोगों का सोसन होता जा रहा है 2000 में अटल ब्यारी बाजपेजी ने 30% की छटनी कर दी या और भी जो अत्याचार होते जा रहे हैं उस पर हमारे जो फेड यूनियनिस्ट हैं वो जो है वो कभी सोर नहीं मचाते क्योंकि यह उनी के आद्मी हैं इतना सब कुछ होता है वो जो है इसके खिलाब सोर नहीं मचाते हैं कुछ भी हो जाए चुकि वो सब एकी हैं तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि हमें अपना ट्रेड यूनियन को मजबूत करना है और अपनी आवाज उठानी है और इसके लिए मैं यही बोलूगा कि हम लोगों को भी जन जन तक अपने लोगों तक उनकी प्राबलम भी सुननी है तभी वो हमारी ओर अगरसित हो जाएंगे धन्यवाद मान्य केल पाशी साहब जो की डिप्टी जनरल मैनेजर वेंज जिसे हमदाबाद से थे अगले वक्ता के रूप में हम लोगा मंत्रित करना चाहते है मान्य डक्टर बलकारचन और एम बीकेस सीजी मेंबर पंजाब से डक्टर बलकारचन मूल वासी साथियो जो आज का अदुगाटन सेशन के बाद जो सेशन चल रहा है जो डेलीगेट सेशन है इसमें जो ट्रेड जूनियन राश्वे मूनवासी बहदेन कारमचरी संग जो बनाया है उसकी क्यों जरूरत पड़ी उसको डेवेल्प करने के लिए कौन कौन सी समस्याई आ रही है और ट्रेड जूनियन क्या होता है उसका मकसद क्या होना चाहिए इसके ओपर हम थोड़ा सा चर्चा करेंगे जो मिनिस्ट्री ओफ लेबर है जो उसका लेबर बिरो है वो हर साल एनुवली उसका डाटा जो पबलिच करता है रिलीज करता है और 2012 में जो स्टैटिक स्टिक्स उनने रिलीज किया है उसमें उन्होंने कहा कि पुर्य भारत में 16,114 ट्रेड जूनियन्स है और उसके 9.88 मिलियन मेंबर्शिप है और ये इतने ट्रेड जूनियन है ज़्यादा तर अलग लग फर्म्स हैं अंडस्ट्री है ये सभी डिरेक्टली जा इंडिरेक्टली अफिलियेट टू लार्जर फडेशन्स है वो जो फडेशन है सेंट्रल ट्रेड जूनियन और्गनेशन्स और्गनेशन्स सीटी यूओ तो जो ट्वैलब है बारा जो सेंट्र ट्रेड जूनियन और्गनेशन्स जो चल रही है ये ज़्यादा तर इवन के टोटली वो जो शाषिक वर्ग के दोरा चला ही जा रही है इसमें मेंबर्शिप तो हमारे लोगों की भी है मगर उनके जो नेता लोग हैं वो ज्यादा तर उनीकी पालसीज के उपर अगर तो उनका थोड़ा बहुत दिखाने के लिए वरोध करते हैं और पूरे के पूरे जो 85 परसंट जिसको हम मुला सी बहुजन समाज कहते हैं उसको कैसे गुमरा करते हैं कैसे उसको इस्तिमाल करते हैं इसलिए जे ट्रेड जूनियन का जो कंसेफ्ट है जो बामसेफ्ट ने जो हमारे राश्टे देख्षजी ने जैसे लग लग जो फ्यूड विंक खड़े किये हैं उसके इसाब से ये नया संगठन जो 2013 में रिजिस्टर किया गया है जो ट्रेड जूनियन एक्ट है 1926 का उसके अंतरगत सो ज्यादा तर हमारे जो साथियों ने बताया है ट्रेड जूनियन किसके कंट्रोल में है हम लोग जैसे पंजाब में काम कर रहे हैं अभी तक एक कारेकरम 2016 में हमने ट्रेड जूनियन का लिया था कपूर्थला में उसके बाद हम यही कह सकते हैं कि अभी पंजाब में जे इ क्या कहते थे ये हमें मालू होना चाहिए हमें जानकरी होना चाहिए क्योंकि अगर हम उसका मकसद नहीं जानेंगे तो हम कैसे उसको ड्वेल्प करेंगे उसकी एहमियत को कैसे समझेंगे बावा साब ने कहा कि किसी भी ट्रेड जुनियन के तीन अबजेक्ट होने चाहिए सबसे पहले तो जो ट्रेड जुनियन है इट में है थ्री डिफरेंट पर्प्रस और थ्री डिफरेंट अबजेक्ट्स अबजेक्ट्स और जुनियन में है प्यूरली वट काल्ड ट्रेड जुनियन पर्प्रस तेट तो से पर्प्रस चिनेक्टेड विद दा प्रमोशन आफ देर पर्टिकल इंटरस्ट्स उनके हिट के लिए जो भी ट्रेड जुनियन के जो मलाजम है जा वर्कर्ज हैं उनके हिट के लिए जो इसमें जो वेज़ज़ज़़ज़़ज़़ज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ इसके लबाबा बाबा सब क्या चाहते थे, दूसरे अबजेक्ट के बारे में क्या बोलते हैं। यह जो सोचल अबजेक्ट है जैसे जे जूके में वो बताते हैं कि उनाइटेड किंग्डम अंग्लैंड में यह इसको सोचल अबजेक्ट के नाम पर बताते हैं। तो विच दा जूनियन थिंक्स इस बेस्ट सुटर फार प्रटेक्शन अफिट इस स्क्राइट इस सोचल पोजिशन। जे वॉल्म टू में बाबा साब का जो पेज 225 में आप पर सकते हो। आगे लिखते हैं ट्रेड जूनियन जूनियजम एम्स एट कंट्रोलिंग गवर्मेंट। वो कहते हैंगे ट्रेड जूनियन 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 जू सभी लेवर की समस्याइं जू इल्ज है वो दूर नहीं होगी। ट्रेड जूनियन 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 जूनि अधर लोग कंट्रोल की बात कर रहे हैं कि गौवर्मन्ट के ओपर कंट्रोल कैसे किया जाए अनले स्टेट जूनिजम एम्जेट कंट्रोल गौवर्मन्ट ट्रेट जूनियन्स यसे हम देख रहे हैं कि जो ट्रेट जूनियन्स को काम कर रही हैं अलग लग लीडरों के अंडर हमारे लोग काम कर रहे हैं उनके एक टूल्ज बने हुए हैं तो इट मेंस वो कहते हैं कि लेवर्मन्ट शुट हैव और रॉन रीप्रिजंट टेवल्स उनके अपने नमेंदे होने चाहिए यू मस्ट नेवर फोरगट तेट अर्मएडी फॉर्ड ग्रीवन्स इता राइव जब दो एक लिवड्याइए अपने लाइव जब ने आपने लाइव जब लेजिसलेशन अमेयर दैट सथ दैट आफ़ पर इस्ट्राइक इता हैं के हला गुला कर लिया, स्ट्राइक कर लिया, जे एक ही अपके दुखों का तकलिफों का मामला नहीं है, सावल कर पाएगा. I do not grudge the right of the aggrieved to resort to strikes, but that is not a weapon which they can every now and then use. How to get such a legislation on the status book, जैसे constitution है, is again a question. You have, which you have to solve. Unless you have your own representatives in the legislative councils, you will not be able to do it. You must find men who will always promote your interests. इसका मतलु यह हो गया है, कि जो भी आपके नमेंदे हो, आपके इंटरेस्ट की बात करते हूँ. इसके साथ साथ बाबा साथ ने एक और बात कही थी, कि जो ट्रेट जूनियन हैं, उसके दो एनिमीज हैं. एक तो ब्रह्मनिजम, दूसरा है कैप्टलिजम. जितनी भी भारत में स्टेट जूनियन्स हैं, वो दखावे के लिए कैप्टलिजम के उपर बात करती हैं, पूंजी बात के खलाब. मगर कवी किसी ने ये सुना है कि ब्रह्मन वाद के खलाब भी वो बात करते हैं.